Hello guys, welcome back to my channel. सामने आप देख रहे हैं Hyundai i10 का स्पोर्ट्स CNG वेरिएंट। डिटेल में रिव्यू करेंगे, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो और वीडियो पसंद आती है तो भाई एक लाइक जरूर कर सकते हैं। बात करें गाड़ी के प्राइसिंग की, आठ लाख तेरह हज़ार रुपये एक्स शोरूम में, वहीं नौ लाख पैंतीस हज़ार रुपये ऑन रोड है गुड़गांव हरियाणा में। इस प्राइस रेंज के अंदर आप देख सकते हैं क्या कमाल का लुक आपको जो है i10 sports में देखने को मिलेगा। वहीं बात कर लेते हैं फीचर्स के बारे में, तो भाई इस वेरिएंट में आपको काफ़ी सारे फीचर मिलेंगे। बेसिकली i10 के अंदर आपको दो वेरिएंट में CNG मिलती है, मैग्ना और स्पोर्ट्स। ये CNG का हम top of the line variant बोल सकते हैं। बात कर लेते हैं विड्थ के बारे में, डेफिनेटली काफ़ी गजब की विड्थ है, लगभग 1680 mm की आपको ओवरऑल गाड़ी में विड्थ देखने को मिल जाती है। वहीं अगर बात करें फीचर्स के बारे में तो ये देखिए भाई, जो हेडलैम्प है ये आपको हेलोजन प्रोजेक्टर में मिलता है, वहीं सामने इंडिकेटर आपको मिल जाता है। गाड़ी में आपको सामने एलईडी डीआरएल्स मिल जाते हैं जो कि ऑन होने के बाद काफ़ी बढ़िया से लगते हैं। वहीं फॉग लैंप आपको किसी भी वेरिएंट में नहीं मिलने वाला। i10 के अंदर जो है फॉग लैंप रिमूव कर दिया है Hyundai ने, जो कि भाई सही भी है और ठीक भी है। वहीं अगर बात करें सामने तो यहाँ पे लोगो मिल जाता है जो कि आपको सिल्वर फिनिश में देखने को मिलेगा। सामने की ग्रिल कुछ इस प्रकार की मिलेगी जो कि ग्लोसी ब्लैक फिनिश के साथ आती है। वहीं अगर बात करें गाड़ी के साइड लुक के बारे में तो कुछ ऐसा लुक निकल के आता है साइड से। लेंथ की बात करें अड़तीस सौ पचास एम एम की गाड़ी में लेंथ मिल जाती है, वहीं चौबीस सौ पचास एम एम का गाड़ी में आपको व्हील बेस मिलता है, इसलिए जो स्पेस है वो भी आपको काफ़ी बढ़िया यहाँ पे मिल जाएगा। वहीं अगर बात करें टायर सेक्शन के बारे में तो यहाँ पे आपको मिल जाते हैं कुछ इस प्रकार के टायर। अगर बात करें साइज़ की तो यहाँ पे आपको 15 इंच के टायर मिल जाते हैं, एक सौ पचहत्तर साठ आर पंद्रह। और जो ये आप देख रहे हैं ना, ये व्हील कवर है, लेकिन लगते हैं एलोइज के जैसे, जो कि दिखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। आगे डिस्क ब्रेक है, रियर में आपको ड्रम ब्रेक मिल जाते हैं। O R V M body colour जो है आपको यहाँ पे मिलेगा, वहीं इंडिकेटर आपको इसके ऊपर प्लेस हुआ मिलेगा। रूफ के ऊपर रूफ रेल आ जाती है जो कि आपको ब्लैक फिनिश में मिलेगी, वहीं डोर हैंडल भी आपको बॉडी कलर्ड मिलते हैं। पीछे जी i10 की आपको बैजिंग मिलेगी। सबसे बढ़िया गाड़ी का लुक निकल के आता है रियर से। ये देखिए भाई, रियर से गाड़ी काफ़ी कमाल की लगती है। इस प्राइस रेंज में अगर आप गाड़ी लेने जाओगे ना हैचबैक सेगमेंट की, तो भाई वहाँ पे ऐसा लुक सिर्फ आपको i10 ही ऑफर करती है। फीचर्स की बात कर लेते हैं तो रूफ के ऊपर शार्क फिन एंटीना मिल जाता है, छोटा सा स्पॉइलर है, integrated high mount stop lamp यहाँ पे दिया गया है, डिफॉगर है, CNG की आपको यहाँ पे स्टिकर मिल जाएगा। टेल लैम्प्स की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे एलईडी में टेल लैम्प्स मिल जाता है। जो ये वाली पट्टी है ये बेसिकली फंक्शनल नहीं है, लेकिन फिर भी रिफ्लेक्टर का तो काम करती है, दिखने में काफ़ी अच्छा लुक देती है रियर से। वहीं आपको पीछे 2 पॉइंट्स मिलेंगे पार्किंग सेंसर के, ग्रैंड i10 की बैजिंग मिल जाती है, नियोस की बैजिंग मिल जाती है। वहीं रियर में आपको रियर कैमरे की प्लेसमेंट भी मिलती है। अब चलते हैं बूट के अंदर और ये है बूट स्पेस।
बूट स्पेस की बात करें, लगभग 260 लीटर का आपको बूट स्पेस मिलेगा। वहीं पीछे आपको सीएनजी का टैंक मिल जाएगा जो कि 60 लीटर वाटर कैरिंग कैपेसिटी के साथ आता है। 7 किलो से लेकर 8 किलो तक जो है इसमें गैस आपको देखने को मिलेगी। अगर आप मारुति की स्विफ्ट सीएनजी लेने जाओगे तो वहाँ पे सिर्फ आपको 55 लीटर का ही टैंक मिलता है, लेकिन इसमें आपको 60 लीटर का बड़ा टैंक मिलता है। जो गैस है वो यहाँ पे काफ़ी अच्छे से आ जाएगी। वही टैंक को ऊपर अच्छे से प्लेस किया हुआ है, इसलिए जो छोटे बैग है वो बेसिकली यहाँ पे आ जाएंगे। जो भाई Hatchback CNG लेने जाओगे तो वहाँ पे जो बूट स्पेस है वो तो आपको ना के बराबर मिलता है, लेकिन फिर भी टैंक होने के बाद यहाँ पे थोड़ा मोड़ा जो है स्पेस बचा हुआ है, छोटे मोटे सामान आपके आ जाएंगे। पार्सल ट्रे आपको ऊपर मिलेगी, स्पेयर व्हील आपको नीचे मिलेगा जो कि स्टील रिम के साथ आता है। प्रॉपर कवरिंग आपको डोर पे मिलेगी। अब आप अपनी गाड़ी में सीएनजी लोगे कहाँ से, वो लोगे इस वेंट से। ये देखिए यहाँ पे आपको वेंट मिलेगा, मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ, ये बहुत ज़रूरी बात है। यहाँ से खुल जाएगा वेंट। और अगर आप मारुति की स्विफ्ट वगैरह लेने जाओगे ना भाई सीएनजी में, तो वहाँ पे अलग से ही वेंट मिलेगा, लेकिन i10 में सबसे अच्छी बात यह है कि आपको सीएनजी का वेंट डेडिकेटेड पेट्रोल के साथ ही मिलेगा। इस वेंट से आप अपनी गाड़ी में पेट्रोल भरवा सकते हो, वहीं इस वेंट से आप लोगों की गाड़ी में सीएनजी। तो ये कहानी हो गई बूट स्पेस की। अच्छा खासा बूट स्पेस तो खैर यहाँ पे नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी ठीक ठाक डिसेंट साइज का यहाँ पे स्पेस थोड़ा सा मिल जाएगा। वहीं जो लुक है वो गाड़ी को काफ़ी गजब की बना देता है। सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो भाई बेस मॉडल से ही गाड़ी में आपको चार एयरबैग देखने को मिलेंगे। तो जो सेफ्टी है इस सेगमेंट में वो आपको Hyundai i10 में ज़्यादा देखने को मिलेगी। अब चलते हैं गाड़ी के अंदर, और अंदर जाने से पहले आपको दिखाते हैं गाड़ी की चाबी। तो ये है ओवरऑल गाड़ी की चाबी। यहाँ पे आपको मिलती है कुछ इस प्रकार की फ्लिप की रिमोट की के साथ आती है। लॉक का बटन है, अनलॉक का बटन है, और इस बटन से बेसिकली बूट रिलीज हो जाएगा, लेकिन ओपन नहीं होगा। दूसरी की आपको यहाँ पे सिंपली मिलेगी। स्पेस की बात करें तो यहाँ पे जो स्पेस है अंदर का वो काफ़ी बढ़िया मिल जाएगा। वहीं इंटीरियर की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे बेसिकली ड्यूल टोन में इंटीरियर देखने को मिलेगा। ब्लैक और ग्रे फिनिश का यूज़ किया गया है। फिट एंड फिनिश Hyundai की गाड़ियों में आपको बेसिकली काफ़ी बढ़िया देखने को मिलती है। डोर ओपनिंग वाइड है। वहीं अगर बात करें डोर ट्रिम के बारे में तो ये वाला पार्ट पूरा आपको हार्ड प्लास्टिक के साथ मिलता है। ऑल फोर पावर विंडो के बटन्स यहाँ पे आ जाते हैं। वहीं ओवरव्यू एडजस्टमेंट का बटन है। नीचे आपको स्पीकर की प्लेसमेंट मिलेगी। गाड़ी में आपको चार स्पीकर मिल जाएंगे जो कि आपको चारों डोर पे मिलते हैं। वहीं बोतल होल्डर दिया गया है। सीट की बात कर लेते हैं, बेसिकली सीट का कंफर्ट नेक्स्ट लेवल है, और जो सीट का टेक्सचर है ना ये भी भाई बहुत ही प्यारा है। हालांकि जो सीट है ये फैब्रिक अपहोल्स्ट्री के साथ मिलती है, लेकिन साइड में लेदर का यूज़ किया गया है। सीट पे आपको हाइट एडजस्टमेंट भी कंपनी दे रही है, तो भाई ये काफ़ी बढ़िया बात हो जाती है। अपनी हाइट के हिसाब से आप एडजस्ट कर सकते हो। पीछे आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं, लेकिन आगे आपको फिक्स हेडरेस्ट मिलते हैं। एसी वेंट की बात करें तो भाई i10 का जो इस प्रकार के एसी वेंट है ना ये काफ़ी बढ़िया लगते हैं। वहीं यहाँ पे आपको मिल जाता है फ्यूल को चेंज करने का बटन, पेट्रोल से सीएनजी और सीएनजी से पेट्रोल में। वहीं यहाँ पे ट्रैक्शन कंट्रोल मिल जाता है, हेडलैम्प को लेवल करने का बटन मिलता है। अब चलते हैं गाड़ी के अंदर और आपको दिखाते हैं इंटीरियर।
इंटीरियर भाई Hyundai i10 का काफ़ी प्यारा है। वहीं फिट और फिनिश की बात करें ना तो भाई Hyundai i10 इस चीज़ में बाजी मार ले जाती है। तो ये है प्यारा सा इंटीरियर। भाई इसको बंद करते हैं। पहले बात करें स्टीयरिंग के बारे में तो यहाँ पे राउंड शेप में स्टीयरिंग मिल जाती है। क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, जैसे मैं पहले बता रहा था फिट एंड फिनिश आपको Hyundai की सभी गाड़ियों में काफ़ी बढ़िया मिलेगी। वहीं स्टीयरिंग पे आपको स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स मिल जाते हैं, वो इस कमांड के फीचर है। वहीं स्टीयरिंग पे आपको टिल्ट एडजस्टमेंट मिलेगा, टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट नहीं मिलता है। स्टॉक्स बेसिकली आपको ऑटोमेटिक मिलेंगे, जो हेडलैम्प का स्टॉक है ये आपको ऑटोमेटिक मिलता है, बाकी जो वाइपर का स्टॉक है ये आपको मैनुअल मिलता है। ये है गाड़ी का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो कि एनालॉग फंक्शन के साथ आता है, लेकिन दिखने में काफ़ी बढ़िया लग रहा है। 220 की स्पीड है, आरपीएम मीटर है, बीच में एमआईडी जिसमें आप थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन चेक कर सकते हो इस बटन की हेल्प से, फ्यूल इकोनॉमी, ट्रिप ए ट्रिप भी, और बाकी यहाँ पे आपको टीपीएमएस जैसे फीचर भी देखने को मिलेंगे जो कि भाई सेफ्टी को काफ़ी बढ़िया करने वाले हैं। भाई इस प्राइस रेंज में इस सेगमेंट की किसी भी गाड़ी को आप लोगे वहाँ पे आपको इतनी सेफ्टी नहीं मिलेगी जो आपको Hyundai i10 के अंदर मिलने वाली है। सामने का लुक इस प्रकार से मिल जाता है, सेवन इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम आ जाता है, Apple CarPlay and auto wirelessly play कर सकते हो। वहीं इसके चारों ओर आपको ग्लोसी ब्लैक फिनिश मिलेगी। एसी यहाँ पे मैनुअल आ जाता है, कूलिंग काफ़ी अच्छी है। नीचे आपको यूएसबी पोर्ट मिल जाएगा, टाइप सी पोर्ट है। वहीं यहाँ पे आपको 12 वोल्ट का पावर सॉकेट भी मिल रहा है भाई। और अगर बात करें गाड़ी ग्लो बॉक्स के बारे में, बेसिकली काफ़ी बड़ा साइज का यहाँ पे आपको ग्लो बॉक्स मिलेगा। इसके ऊपर भी थोड़ा सा स्टोरेज मिल जाएगा। बाकी यहाँ पे आपको हनीकॉम्ब पैटर्न मिल जाता है, मैनुअल आईआरवीएम मिलेगा और यहाँ पे आपको सिंपल मिलेगा। को पैसेंजर साइड में बेसिक आपको को वैनिटी मिरर मिल जाता है। फाइव स्पीड का गियर बॉक्स यहाँ पे आ जाता है, टू कप होल्डर यहाँ पे आ जाएगा, कोई भी आर्मरेस्ट आपको सेंटर में नहीं मिलेगा। बात करें सीटिंग कंफर्ट के बारे में, काफ़ी बढ़िया सीटिंग कंफर्ट यहाँ पे मिल जाता है। हाइट एडजस्टमेंट सीट पे आपको मिलता है, तो बैठने में काफ़ी कंफर्टेबल सा यहाँ पे आपको फील होगा। प्रॉपर लेग रूम मिलता है इन सीट पे। वहीं अंडर थाई सपोर्ट यहाँ पे आपको प्रॉपर मिलेगा। बड़ी बड़ी चौड़ी सीट मिलेगी, बैठने में काफ़ी बढ़िया जो है मजा आएगा। सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो गाड़ी में आपको चार airbag, ABS with EBD, brake assist जैसे फीचर यहाँ पे मिलने वाले हैं। यहाँ पे जो सेफ्टी है वो टॉप नॉच क्वालिटी की हो चुकी है। वहीं यहाँ पे आपको ट्रैक्शन कंट्रोल भी मिल रहा है। अब चलते हैं गाड़ी के पीछे वाले पार्ट में, इसको करते हैं आगे और इसको करते हैं बंद। और ये है गाड़ी की रियर सीट। सीट की बात कर लेते हैं तो एज यूजुअल पीछे भी आपको जो है फैब्रिक का पोलसी देखने को मिलेगी। सीट का कंफर्ट काफ़ी बढ़िया है इन सीट का। अरे यार ठीक है, इसको बंद कर देते हैं। तो ये है रियर सीट। सीट की बात करें तो काफ़ी बढ़िया सीट है। रिक्लाइन एंगल इन सीट का काफ़ी गजब का है, बैठने में आपको काफ़ी कंफर्टेबल सा फील होगा। डोर ओपनिंग वाइड है, एंटर एग्जिट करने में दिक्कत आपको नहीं होने वाली। वहीं यहाँ पे आपको मिलेगा पावर विंडो का बटन, स्पीकर, बोतल होल्डर। अब चलते हैं सीट पे। तो भाई सीट की क्वालिटी जैसे मैं आपको पहले बता रहा था काफ़ी बढ़िया है, बैठने में काफ़ी कंफर्टेबल फील होगा। इस सीट को ऐसे डिज़ाइन किया गया है कि यहाँ पे जो स्पेस है वो थोड़ा सा आगे निकल जाए, तो जो लेग रूम है वो काफ़ी बढ़िया मिल जाएगा। जो आपके नी है वो आगे वाली सीट में टच नहीं होंगे अगर आपकी हाइट में भी ज़्यादा है तो। एसी वेंट पीछे मिल जाएगा जो कि रियर पैसेंजर के लिए, वहीं पीछे ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट भी दिया गया है। और ये है एडजस्टेबल हेड रेस्ट। बाकी स्पेस काफ़ी बढ़िया है, आप हेड रूम देख सकते हो, हेड रूम भी काफ़ी डिसेंट से यहाँ पे आपको मिल जाता है। इस प्राइसिंग में भाई Hyundai i10 गजब गाड़ी है, काफ़ी बढ़िया फीचर है। वहीं टच फील जब आप इस गाड़ी को करोगे ना तो भाई आपको पता चलेगा कि जो क्वालिटी यूज़ करी गाड़ी के अंदर बाहर वो काफ़ी बढ़िया है। पीछे से कुछ ऐसा लुक निकल के आता है इंटीरियर का, कमाल है भाई, ठीक है। और ये है लैम्प, आठ लाख तेरह हज़ार रुपये में आपको ऐसी गाड़ी मिल जाए और भाई क्या ही चाहिए, है ना। अब चलते हैं इंजन पार्ट की ओर, क्योंकि वो मेन पार्ट है। यहाँ से होगा हुड ओपन, आराम से जो है हुड ओपन हो जाता है। और अब खोलते हैं इसका बोनेट। तो ये है Hyundai i10 Sports CNG का इंजन। इसके अंदर आपको 1.2 लीटर का 4 cylinder petrol plus CNG engine देखने को मिलेगा, जो कि निकालता है अड़सठ बी एच पी और पचानवे एन एम का टॉर्क। और ये देखिए यहाँ पे आपको कापा सीरीज का इंजन मिलता है। वहीं बात करें माइलेज की तो डेफिनेटली माइलेज काफ़ी बढ़िया निकालने वाला है इंजन। बेसिकली आपको इंसुलेशन यहाँ पे नहीं मिलेगा, लेकिन भाई जो इंजन है वो काफ़ी रिफाइन है। अगर बात करें माइलेज के बारे में तो भाई 28 से लेकर 30 की माइलेज ही गाड़ी आपको निकाल के देने वाली है ऑन हाईवे। तो ये हो गया review overall Hyundai i10 Sports CNG का। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। Hyundai i10 का स्पोर्ट्स CNG variant क्या वैल्यू फॉर मनी है ये भी आप मुझे बता सकते हैं। मिलते हैं आपसे किसी ऐसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.